दिखाएँगे आप घर पे बैंगन और मीट कैसे बना सकते हैं wangan maaz। ये एक डिफरेंट रेसिपी है, I am sure आपने इसे पहले नहीं देखी होगी कहीं पे यूट्यूब पे। काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनती है। इसमें जो बैंगन है या ब्रिंजल वांगन, उनमें मीट का फ्लेवर आता है और काफ़ी टेस्टी बनती है। यहाँ पे हमने लिया है ब्रिंजल या बैंगन आधा किलो, ये देखिए वांगन ओट किलो। साथ में हमने यूज़ किया यहाँ पे चार प्याज, गंढ चोर और मटन जो है माज वो एक के जी यूज़ किया है। तो जो मीट है सबसे पहले आप उसको प्रेशर कुकर में डालेंगे वॉश करने के बाद और आप उसको पानी ऐड करेंगे। अगर आप चाहें तो इसमें जो स्कम आएगा वो रिमूव करने के बाद ये रख सकते हैं मटन स्टॉक, अदरवाइज़ आप फेंक दीजिएगा सारा पानी और मीट को वॉश करके रख दीजिएगा। कुर्बानी का मीट अगर है तो वो यूजुअली वॉश करना होता है अच्छे से। अब जो बैंगन है उसको हम वॉश किया है, धोया है। अब इसको हम ऊपर देखिए स्टेम के पास काट रहे हैं एक्स्ट्रा पोर्शन और अच्छे से क्लीन कर रहे हैं। सेंटर में आप इसको कट्स देंगे और अगर बड़ा बैंगन है तो आप इसको चार कट्स भी दे सकते हैं, अदरवाइज़ अगर छोटा है तो दो ही करिएगा इसके पार्ट्स। और अंदर से देखना है इसको प्रॉपरली, कीड़े मत है कुछ मत है, अंदर से भी प्रॉपरली इसको चेक करना है। सेम है मैं ये देखिए छोटा बैंगन है तो इसमें मैं एक ही काट दे के दो ही से ही कर रही हूँ। अब लेंगे आप मस्टर्ड ऑयल एक पैन में और जब वो गर्म हो जाएगा, स्मोक निकल जाएगी, उसमें डाल देंगे आप ये बैंगन और इनको फ्राई करना है। इनको फ्राई करने के साथ में ही ये सॉफ्ट हो जाएंगे। इनको आपको प्रॉपरली हर तरफ से फ्राई करना है जब तक ये ब्राउन कलर के हो जाएंगे, गोल्डन ब्राउन, अंदर से भी और बाहर से भी। और ये फ्राइंग के दौरान ही सॉफ्ट हो जाते हैं। सारे बैंगन हम इसी तरीके से फ्राई करके रख देंगे प्लेट पे निकाल के। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने प्लेट पे निकाल के रख दिया है और ये देखिए अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम यही मस्टर्ड ऑयल लेंगे प्रेशर कुकर में, जिसमें आपको फर्दर कुकिंग करनी है सारी। तो मस्टर्ड ऑयल जब गर्म हो जाएगा और उसमें जब स्मोक निकल जाएगी, फिर हम इसमें डाल देंगे प्याज। चार जो हमने रखे थे वो चॉप करके इसमें ऐड कर देंगे आप। प्याज को आप फ्राई करेंगे और प्याज के फ्राई करने के साथ में ही हम कुछ चीज़ें और ऐड करेंगे इसमें। सबसे पहले आप इसमें डाल देंगे मटन जो हमने वॉश करके रखा है। अगर आपने ये मीट स्टॉक से निकाल के रख दिया है माजरा से, वॉश करके इसमें डाल दीजिएगा, या तो आप फेंक दिया अगर पानी वो सारा तो भी आप वॉश करके डाल देंगे इसमें। मटन को हम फ्राई करेंगे प्याज के साथ ही तेल पे जब तक ना इसमें ब्राउन स्पॉट्स आएंगे। पहले आप इसमें डाल दीजिएगा गार्लिक या रोहन दो छोटी चम्मच। अगर आपके पास प्लेन गार्लिक के घर में वो भी आप डाल सकते हैं। नमक भी डाल दीजिएगा यहाँ पे अकॉर्डिंग टू टेस्ट। और फिर फ्राई करेंगे हम मीट को और प्याज को एक साथ तेल पे जब तक ना मीट में थोड़े से ब्राउन स्पॉट्स आएंगे और ये गोल्डन ब्राउन हो जाएगा। तो ये देखिए यहाँ पे स्पॉट्स आ चुके हैं। अब हम डाल देंगे लाल मिर्च या वाज़ल मर्च वांगन डेढ़ छोटी चम्मच, वन एंड हाफ टी स्पून। पहले हम सिर्फ लाल मिर्च ऐड करेंगे और वो भी फ्राई करेंगे तेल पे ताकि कलर लाल मिर्च जो है वो अच्छा सा डाल दे। देखिए आप लाल मिर्च का रेड कलर अच्छा आना चाहिए। फ्राई होने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे बाकी स्पाइसेस, चार छोटी इलायची निचल, एक दालचीनी की स्टिक, दालचीन, दो से तीन बड़ी इलायची बडल, तीन लौंग, रोंग। स्पाइसेस कम या ज़्यादा आप टेस्ट के अकॉर्डिंग और यूज़ के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं, जो आप प्रेफर करते हैं घर में जो खाते हैं अपने। अब हम इसमें डाल देंगे हल्का सा पानी और फिर बाकी स्पाइसेस ऐड करेंगे। पानी डालने के बाद हल्का सा हम इसमें डाल देंगे पहले तो हल्दी या लेदर आधी छोटी चम्मच, फेनल सीड पाउडर या बादियान एक छोटी चम्मच, जिंजर शूंठ आधी छोटी चम्मच। ये सारे स्पाइसेस आप क्वांटिटी भी कर सकते हैं एडजस्ट या कम या ज़्यादा डाल सकते हैं या स्किप कर सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन आप कितने स्पाइसेस यूज़ करते हैं घर में। ये देखिए तेल ऊपर आ चुका है, स्पाइसेस जो है वो अच्छे से फ्राई हो चुके हैं प्याज और मीट के साथ। अब हम इसमें डाल देंगे पानी, या अगर आपके पास माज रस है मीट स्टॉक वो डाल दीजिएगा। कवर करना चाहिए पानी इसको मीट को, और इसको तीन से चार विसल तक आप कुक करेंगे जब तक ना मटन नाइन्टी टू हंड्रेड परसेंट तक कुक होगा। लीड ओपन करने के बाद हम पहले चेक करेंगे मीट अगर कुक नहीं होगा तो इसको पहले आप सेपरेटली फिर से कुक करेंगे, बैंगन नहीं डाल दीजिएगा क्योंकि बैंगन ऐड करने के बाद हमें इसको ज़्यादा कुक नहीं करना है। हमारा मीट यहाँ पे कुकड है, इसीलिए जो हमने फ्राई करके रखे थे बैंगन या वांगन वो हम इसमें ऐड कर रहे हैं। जब हम ये वांगन ऐड करते हैं ब्रिंजल, उसके बाद इसको ज़्यादा कुक नहीं करना है क्योंकि ये सॉफ्ट होते हैं ऑलरेडी, ये टूट जाएंगे, इसीलिए इसको हल्का ही कुक करना है इसके बाद। That is why आपको मीट जो है वो कम्प्लीटली कुक्ड होना चाहिए। अब हम इसको एक या दो विसल देंगे, आप चाहे तो इसको बस ढक्कन से कवर करके बॉईल कर सकते हैं, उसमें भी आपको बैंगन जो है सॉफ्ट हो जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं बैंगन और मीट जो है वो तैयार है, wangan maaz. आप ये recipe ज़रूर ट्राई कीजिएगा।